Welcome to career hacks. मैं atul rankawat आप लोगों का स्वागत करता हूं एक और नए ट्यूटोरियल के साथ। लेटेस्ट वीडियो एंड अपलोड्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें।
ओके, स्टार्ट करते हैं हम अपनी रेंडरिंग। मटेरियल हमने जो चेंज किया था हम उसके बारे में डिस्कस कर चुके थे, बता चुका था मैं आपको। अब सबसे पहले हमें चाहिए कैमरा। ओके, तो लगाते हैं हम अपना कैमरा। आप पर्सपेक्टिव में अपने व्यू पोर्ट को सेट कीजिए। First of all shift F press कीजिए, क्योंकि शिफ्ट F होता है आपकी सेफ फ्रेम। आपके पास जो कॉमन टैब में बेसिकली साइज आपने जो ले रखी है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट आपके पास कॉमन रहती है। तो शिफ्ट F करते ही आपको एक्चुअल में दिखने लगता है कि आपका रेंडर फ्रेम क्या आने वाला है, रेंडर इमेज क्या आने वाली है, ठीक है। और शिफ्ट F again आप प्रेस करेंगे तो आप नॉर्मल व्यू पोर्ट पे आ जाएंगे, ठीक है। तो मुझे देखना है कि एग्जैक्टली मेरी रेंडर फ्रेम क्या आने वाली है, जो मुझे दिख रहा है कि एक्चुअल में वही साइज रेंडर हो रही है या कुछ और हो रही है, ठीक है। 600 छोटी साइज कर लेता हूँ, रेशियो लगभग यही है। शिफ्ट F मतलब सेफ फ्रेम हमने ऑन कर रखी है। कैमरा एंगल लगभग हमने सेट किया, यहाँ हमें दिखाई देता है सेफ फ्रेम एक्टिव है अभी, ठीक है। और हमने प्रेस किया कंट्रोल C, ठीक है। vray के 3D max के नए वर्जन्स में vray फिजिकल कैमरा ही लगेगा आपके कंट्रोल C करने पर मैक्स के पुराने वर्जन्स, जैसा कि मैंने ओल्ड वर्जन पर वर्क करता हूँ 2014, तो उसमें आपका एक टारगेट कैमरा ही प्लेस होगा। ओके, टॉप व्यू आप देखिए आपका कैमरा किधर है। F3 shift C, camera कहाँ गया, ठीक है। शिफ्ट C करने से कैमरा हाइड और अनहाइड हो जाता है। और इसी तरीके से अगर आपको ज्योमेट्रीज हाइड अनहाइड करनी है तो शिफ्ट जी से आपकी ज्योमेट्री हाइड अनहाइड होती है। जी प्रेस करने से ग्रिड हाइड हो गया। शिफ्ट एस प्रेस करने से आपके स्प्लाइंस हाइड एंड अनहाइड होती है। आप जैसे स्प्लाइंस यहाँ देख सकते हैं, शिफ्ट एस स्प्लाइन हाइड हुई और वापस से विजिबल हो गई, ठीक है। शिफ्ट जी से ज्योमेट्री और वापस से आ गई। शिफ्ट सी से कैमरा और अगेन वापस से आ गई। और अगर हम लाइट्स की बात करें तो शिफ्ट एल से लाइट हाइड होती है और लाइट अनहाइड होती है। ठीक, सीन में कई बार आपको अपने ऑब्जेक्ट्स गायब हो जाते हैं या फिर आते नहीं हैं। जैसे कई बार हम लाइब्रेरी मॉडल्स यूज़ करते हैं तो उसमें लाइटिंग लगी होती है लेकिन वो विजिबल नहीं होती क्योंकि वो शिफ्ट एल से हाइड की हुई होती है। और ये चीज़ अगर आप देखना चाहें तो यहाँ डिस्प्ले में जो ये चीज़ें आती है हाइड बाय कैटेगरी ये उसी की शॉर्ट की है। अभी मैं बेसिकली शिफ्ट एल प्रेस कर रहा हूँ इसलिए लाइट हाइड अनहाइड हो रही है। और अब मैं शिफ्ट सी, इसीलिए ये यहाँ पर वर्किंग हो रही है। ठीक है, तो ये डिस्प्ले की सेटिंग्स है, इनके शॉर्ट कीज हैं जो मैंने अभी आपसे शेयर की। ओके ठीक है, कैमरा व्यू F3, कैमरे पर हमें चाहिए हमारा फिजिकल कैमरा। ठीक है, शिफ्ट जी, यहाँ पे हमें अपना फिजिकल कैमरा चाहिए तो सिंपली हम कैमरे में जाएंगे, वीरे फिजिकल कैमरा लगाएंगे, शिफ्ट जी अगेन हाइड किया। इस सिलेक्शन को हमें अलाइन करना है हमारे इस टारगेट पर। ऑल्ट ए इसका शॉर्ट की होता है, जैसे आपने क्लिक किया ये इससे अलाइन हो जाएगा और सेम ये इस पे अलाइन हो जाएगा। सी, अब आपके पास आ गया physical camera. Okay, shift G unhide all. ठीक है, आपने फिजिकल कैमरा ऑन किया। ओके, इसमें दो कैमरे कैसे दिखाए, सेलेक्ट कैमरा। ठीक है, स्टैंडर्ड वैल्यू आपके पास 1 आती है और आपके पास ये 0 होता है स्टैंडर्ड कैमरे में। ये आपके पास स्टैंडर्ड वैल्यू 1 आती है और यहाँ ये आपको मिलेगा D75 या फिर नेचुरल। ठीक है, और ये आपके पास स्टैंडर्ड सेटिंग्स की बात करें तो 200 आता है। ठीक है, अब जो हमने कैमरा लगाया है ये एक स्टैंडर्ड कैमरा लग चुका है। ठीक है, इसमें किसी भी तरीके की हमें कोई चेंजेस नहीं करने हैं। स्टैंडर्ड कैमरा स्टैंडर्ड सेटिंग के साथ हम एक फिजिकल कैमरा लगा चुके हैं। पर्सपेक्टिव हम लगाएंगे एक वीरे सन, सन बोले तो ठीक है, सन बोले तो सूरज। ठीक है, हम ये व्यू बनाने जा रहे हैं तो इसमें बेसिकली हमारे पास सन नहीं है क्योंकि कहीं पे भी कोई शार्प शेडो नहीं है, ठीक है। लेकिन एनवायरनमेंट ज़रूर हमें क्रिएट करना है वीरे स्काई का, ठीक है। तो एक सिंपल सा तरीका है, आप वीरे सन लीजिए, लगाइए। जैसे आप वीरे सन लगाएंगे आपको ये क्या देगा, एक वीरे स्काई एनवायरनमेंट हम लगाना चाहते हैं, लगाने दो, डिलीट। रेंडर में हमारे पास ऑप्शन होता है एनवायरनमेंट, देखते हैं एनवायरनमेंट में इधर लग चुका है एक V-Ray sky. Camera view render करके देखें, ठीक है। तो यहाँ हमें वीरे स्काई दिख रहा है, वीरे स्काई का इफेक्ट भी दिख रहा है। ये फ्रेम बफर में और स्टैंडर्ड रेंडर सेटिंग के साथ है, तो हम रेंडर सेटिंग में जाते हैं, वीरे, यहाँ हम बेसिकली बकेट लेते हैं, फ्रेम बफर ऑफ, बाकी हम किसी तरीके की कोई सेटिंग्स को नहीं छेड़ते। ये रेडियंस एंड लाइट कह सकते हैं, ओके, इसे हम लो कर लेंगे और ये वैल्यू भी अगर ज़्यादा है, ऑब्वियसली भी ज़्यादा है, तो इसे लो कर लेंगे, सो that हमारा रेंडरिंग फास्ट हो और किसी भी वजह से रेंडरिंग में अननेसेसरी टाइम ना लगे, ठीक है। ओके, शिफ्ट क्यू, ओके, अब ये इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। अल्फा पे हम क्लिक करके देखेंगे, ठीक है, पीछे का एनवायरनमेंट विजिबल नहीं होगा, ये सिर्फ रेंडर में इफेक्ट आ रहा है हमारे स्काई का, ठीक है। तो एक अच्छा सा ब्लूइश टिंट मेरे इस पूरे ऑब्जेक्ट पर, पूरी बिल्डिंग पर आने लगा है, बेटर ऑप्शन है, ठीक है। अब हमें लगानी है लाइट्स, ठीक, तो हम लाइट्स में जाते हैं, वीरे लाइट्स, और जैसा कि हमारे रेंडर में हमें दिख रहा है, यहाँ से लाइट अंदर से बाहर आती हुई हमें दिखाई दे रही है, ठीक है। यहाँ पर ये स्पॉट लाइट्स लगी हुई है, ठीक है। तो चलो जो लाइट यहाँ से